किसानों के हितों के लिए समर्पित प्रधान मंत्री जी के इसी विजन के साथ PM किसान के तहट अब तक 11 करोड से अधिक किसानों को 2 लाख करोड रुपए से अधिक की सम्मान राशी दी जा चुकी है सदी की सबसे बड़ी महामारी के दौरान दी गई एक लाख साथ हजार करोड रुपए से अधिक की सम्मान राशी ने किसानों को बड़ी राहत पहुँचाई महामारी के दौरान भी देश का क्रिशी उत्पादन शानदार रहा दुनिया की सबसे बड़ी डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर योजनाओं में से एक PM किसान की सराहना IMF जैसी वैश्विक संस्थाओं ने भी की है इस योजना से जुड़ने के लिए किसान जिले के राजस्व अधिकारी या CSC पर पंजी करण करा सकते हैं योजना से जुड़ी जानकारी, भुगतान की स्थिती, PM किसान वेब पोटल या PM किसान मोबाइल आप से प्राप्त कर सकते हैं और किसी भी समस्या के समाधान के लिए हेलप लाइन नंबर 155261 पर संपर कर सकते हैं तरक्की और खुशहाली की रोशनी, हर किसान, हर ग्रामीन युबा के चेहरे पर चमके और हमारे गाउं देश के दिकास के एहम भागीदार बने इसके लिए भारत सरकार एग्री स्टार्टप के विकास को एक नई गती दे रही है आज मधुमक्की पालन, मोटा अनाज, सूक्ष में सेचाई प्रबंधन से लेकर प्राक्रितिक खेती तक देश भर में कई आग्री स्टार्टप्स मिसाल बन कर उभरे हैं जो खेती को आधुनिक बनाने और पैदावार में व्रिधी करने के साथ ही रोजगार के भी अनेक मौके पैदा कर रहे हैं सम्रिध क्रिशी और सशत अनदाता के संकल्प को मजबूती देते हुए आज माननिय प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी ने पीम किसान की बारहमी किस्त के रूप में आठ करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में 16,000 करोड रुपए से अधिक की सम्मान राशी का डाइरेक्ट ट्रांसफर किया साथ ही दो दिवसीय पीम किसान सम्मान सम्मेलन और आग्री स्टार्टप प्रदर्शनी का उदगाटन भी प्रधान मंतरी जी कर रहे हैं खेतों और खलिहानों के रास्ते तरक्की और खुशहाली की ओर बढ़ता